आप देखो बे, आज हम तुम्हें बताएंगे कि कैसे तुम लोग FF and FF Max के अंदर लोडिंग स्क्रीन चेंज करके अपनी फ़ोटो लगा सकते हो। एंड ये वाला जो मेथड है ये दोनों गेम के अंदर वर्किंग है, FF and FF Max। तो तुम लोग ये मेथड बिंदास अप्लाई कर सकते हो। एंड ये मेथड अप्लाई कर देने के बाद ऑफिशियल लोडिंग स्क्रीन को लात मार के अपनी फ़ोटो लगा डालो। तो चलो फिर बिना किसी बकवास के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हमको जाकर इंस्टाग्राम पर फॉलो कर डालो। So let's begin. तो देखो ये सब कारनामा करने के लिए तुम्हें सिंपल से ये दो फाइल डाउनलोड कर लेना है। एक तो रहेगा config and O B B editor dot zip and दूसरा रहेगा F F and F M max loading screen change, ठीक है। ये फाइल तुम लोग को मिल जाएगी। एंड देखो ये वाला जो एप्लीकेशन हम यूज़ कर रहे हैं इसका नाम एम टी मैनेजर है, तो इसका भी लिंक तुम्हें मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर लेना। तो ये देखो इसको डाउनलोड कर लेने के बाद एम टी मैनेजर के अंदर इस तरीके से ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के लिए उस फोल्डर के अंदर आना जिस फोल्डर के अंदर तुम्हारी ये दोनों फाइल रहेगी। तो सिंपल से देखो तुम्हारा ये डाउनलोड फोल्डर रहेगा, तो उस वाले फोल्डर के अंदर आना। तो देखो डाउनलोड फोल्डर के अंदर देखो हमने ये डाउनलोड फोल्डर है हमारा, तो इसके अंदर देखो हमने एक फोल्डर ऑलरेडी बनाया हुआ है जो कि है ओ बी बी मेकिंग। तो इसी तरीके से तुम्हें अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर एक ऑप्शनल फोल्डर बना लेना है जो कि जिस फोल्डर के अंदर तुम्हारी ये दोनों फाइल रहेगी। तो डाउनलोड फोल्डर के अंदर ही बनाना, अगर कहीं और बना डालोगे तो काम नहीं चलेगा। सिर्फ डाउनलोड फोल्डर के अंदर एक न्यू फोल्डर बनाना किसी भी नाम से, देन उसके अंदर ये दो फाइल को रख लेना। अब इसको रख लेने के बाद तुम्हें ये कॉन्फिग एडिटर जो मिलेगा ये वाली फाइल, इसको एडिट करना है। एडिट बोले तो पहले एक्सट्रैक्ट करना है। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए सिंपल से इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करके रखो एंड यहाँ देखो एक्सट्रैक्ट टू का बटन मिलेगा एंड यहाँ पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट टू करंट डायरेक्टरी ये वाला ऑप्शन टिक करके ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद ये वाली फाइल तुम्हारी मतलब बोले तो फोल्डर में तब्दील हो जाएगी। देन इसको हो जाने के बाद अभी सिंपल से ये जिप फाइल को लात मार के ऐसा डिलीट कर देना है। अब डिलीट कर देने के बाद अभी हमारा यहाँ पे काम अभी पूरा नहीं होता है, हमें अभी अपने गेम के फोल्डर के अंदर से एक फ़ाइल को उठाना पड़ेगा। तो इसके लिए सिंपल से तुम्हें देखो ये वाला साइड रहेगा, देखो एक साइड ये है एक साइड ये है, तो इधर वाले साइड के अंदर तुम्हें ऊपर एक बार ऐसा रिफ्रेश कर देना है। रिफ्रेश कर देने के बाद ऊपर देखो एक तुम्हें ये वाले बोले तो थ्री लाइन मिलेगी, तो थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे आना है स्टोरेज डायरेक्टरी। अब यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे आ जाना है एंड्रॉइड के अंदर, देन आना है ओ बी बी के अंदर, ठीक है। ओ बी बी के अंदर आ जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे एक फोल्डर देखने को मिलेगा com dot D T S dot. अभी देखो हमारे जो फोल्डर है उसका नाम यहाँ पे गेम नेम लिखा हुआ है, लेकिन गेम नेम तुम्हारे फोल्डर के अंदर नहीं रहेगा, तुम्हारा रहेगा com dot D T S dot F F F F मतलब पूरा नाम लिखा रहेगा, ठीक है। एफ एफ पूरा नाम समझ जाओ क्या नाम है एफ एफ का, ठीक है। तो वो लिखा रहेगा लास्ट में टी एच, ठीक है। ये रहेगा नॉर्मल एफ एफ का फोल्डर रहेगा O B B folder. And F F max का बना रहे हो तो लिखा रहेगा com dot D T S dot F F max. तो एफ एफ मैक्स मतलब एफ एफ पूरा नाम फिर मैक्स लास्ट में लिखा रहेगा। समझ जाओ, थोड़ा दिमाग होगा तो समझ गया होगा कि किस फोल्डर की नाम मतलब किस फोल्डर का हम बात कर रहे हैं। तो इस तरीके से उस वाले फोल्डर के अंदर आना, हमने यहाँ पे रीनेम कर दिया है गेम नेम ताकि हम तो हमको मतलब स्ट्राइक वगैरह ना पड़ पाए। तो अपने फोल्डर के अंदर आना है, जिस भी गेम का बना रहे हो, एफ एफ का बना रहे हो तो उसके अंदर, एफ एफ मैक्स का बना रहे हो तो उसके अंदर। अब यहाँ पे आ जाने के बाद अभी देखो कॉम डॉट यहाँ पे इसके अंदर आने के बाद अभी यहाँ देखो तुम्हें मिलेगा एक मेन डॉट करके एंड आगे कुछ कोड लिखा रहेगा। देन फिर से वही चीज़ com dot game name T H, मतलब तुम्हारा अगर नॉर्मल है तो टी एच रहेगा, मैक्स है तो एम ए एक्स मैक्स लिखा रहेगा। तो ये वाला एक फाइल मिलेगा।
ये देखो इसके ऊपर यहाँ पे एक बार ऐसा टैप कर देना है। टैप कर देने के बाद तुम्हें मिलेगा आर्काइव व्यूअर, तो यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद तुम्हें मिलेगा एसेस्ट का, ठीक है। हमारे में यहाँ पे सिर्फ एक फोल्डर दिख रहा है, तुम्हारे में काफ़ी सारा दो तीन फोल्डर और दिखेगा। हमने पहले ही इसको सब डिलीट कर दिया है, लेकिन तुम्हें डिलीट नहीं करना है, ये हम वीडियो बनाने के लिए इसको पहले से ही एडिट वगैरह किए हैं। तो सिंपल से तुम्हें ना खुद ना तो कुछ डिलीट करना है, ना तो अलग कुछ अपने हिसाब से करना है, जो जो हम बता रहे हैं वैसे करना है। इसके ऊपर पहले ऐसा टैप करना है, आर्काइव व्यूअर पे आना है। एंड यहाँ देखो आर्काइव व्यूअर पे आना है। यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें एसेस्ट मिलेगा, ठीक है, एसेस्ट मिलेगा। अगर कोई और फोल्डर मिलता है तो उसके अंदर मत जाना, डायरेक्टली तुम्हें आना है एसेस्ट के फोल्डर के अंदर। अब यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें मिलेगा बीन, फिर बीन के अंदर आना है, फिर डाटा मिलेगा। इन सब के फोल्डर के अंदर आ जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे सिर्फ हमारी दो फाइल पड़ी हुई है, क्योंकि हमने इसको पहले ही एडिट वगैरह किया है। तो सिंपल से तुम्हें यहाँ पे देखो एक फाइल रहेगी जो कि हम बता रहे हैं कौन सी उठाना है। यहाँ पे तुम्हें काफ़ी सारी फाइल मिलेगी, इस जगह पे बहुत सारी फाइल मिलेगी। एक बार रुको हम दिखा देते हैं कि कैसी फाइल तुम्हें मिलेगी देखने को। तो देखो तुम्हें कुछ इस टाइप का इंटरफेस तुम्हारे डिवाइस के अंदर दिखेगा, मतलब जब तुम लोग ये बीन डाटा के फोल्डर के अंदर आओगे जहाँ पे, तो इस टाइप का तुम्हें काफ़ी सारी फाइल्स मिलेगी, एक दो हज़ार मतलब कितनी भी रहे। तो इन सब फाइल्स में से तुम्हें सिर्फ दो फाइल को, दो नहीं सिर्फ एक फाइल को उठाना है, या दो निकल गया, किसी और चीज़ की बात कर रहा था मैं। हाँ तो उसको छोड़ो, तुम्हें सिर्फ एक फाइल को उठाना है यहाँ पे। तो वो फाइल कौन सी है उसको पता करने के लिए तुम्हें इस वाले फोल्डर के अंदर आना है। फोल्डर बोले तो फाइल के अंदर F F and F M Max loading screen, ठीक है, तो इसके अंदर आना है। अब यहाँ पे आ जाने के बाद अभी देखो तुम्हें मिलेगा एक फाइल नेम। तो फाइल नेम देखो इसके आगे कुछ फाइल नेम लिखा हुआ है, तो यही फाइल नेम ऐसा सिलेक्ट करो, इतना सिर्फ सिलेक्ट करना एंड कॉपी कर लेना, ठीक है। इतना कॉपी कर लो। अभी बैक आओ, अब इधर साइड वाले में एक बार तुम्हें ऐसा रिफ्रेश कर देना है। देखो एक बार ऐसा रिफ्रेश करोगे थोड़ा सा लोड होगा, तुम्हें यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट देखने को मिलेगा, तो थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे सर्च मिलेगा, तो सर्च पे आ जाना है एंड वो वाले नाम को यहाँ पे पेस्ट कर देना है जो कि तुमने अभी कॉपी किया है। देन ये वाला नाम पेस्ट करके ओके कर दो। ओके कर देने के बाद ये तुम्हें कुछ इस टाइप की फाइल को फाइंड करके दे देगा। देन इसके ऊपर ऐसा टैप कर देना है। टैप कर देने के बाद ये वाली जो फाइल रहेगी ये ग्रीन कलर से हाईलाइटेड हो जाएगी। तो सिंपल से ये जो ग्रीन कलर से हाईलाइटेड फाइल है इसको यहाँ पे ऐसा लॉन्ग प्रेस करके रखो, देन इधर साइड इसको एक्सट्रैक्ट कर लो। तो एक्सट्रैक्ट ऐसा करके ओके कर देना है। देन ये वाली फाइल यहाँ पे कॉपी हो जाएगी। अभी हमने फाइल को तो कॉपी कर लिया है, अपने मतलब गेम के फोल्डर के अंदर से फाइल को उठा लिया है। अभी इसको एडिट करना है, मतलब इसके अंदर अपनी इमेज डालनी है। तो उसको डालने के लिए तुम्हें अपना ओपन कर लेना है एक्सागैर। तो उसको फटाक से हम ओपन कर लेते हैं। तो एक्सागैर कुछ इस टाइप का ओपन हो जाएगा। अगर तुमको नहीं पता है कि एक्सागैर कैसे इंस्टॉल करें तो उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, तुमको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो वहाँ पे हमने भी डाउनलोड लिंक भी दे दिया है A P K and O B B दोनों का, ठीक है। तो इसको कर लेना। अभी तुम्हें यहाँ पे इस तरीके से आना है, देन थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर देना है, देन यहाँ पे आ जाना है मैनेज कंटेनर। अब यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हारा कंटेनर अगर पहली बार इंस्टॉल करोगे एक्सागैर को तो तुम्हारा कंटेनर नहीं रहेगा। एंड कंटेनर बनाने के लिए प्लस आइकन मिलेगा, देन यहाँ पे क्लिक कर देना, कंटेनर बन जाएगा। देन इसके बाद कंटेनर के थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करो, देन यहाँ पे आ जाओ प्रॉपर्टीज़ पे। प्रॉपर्टीज़ पे आ जाने के बाद अभी कलर डेट मिलेगा, यहाँ पे कलर डेट के ऊपर क्लिक करो, देन इसको थर्टी टू बिट कर दो। अब यहाँ पे थर्टी टू बिट इसको कर देने के बाद यहाँ पे बैक आना है। बैक आ जाने के बाद अभी फिर से थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है। देन इस यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद आ जाना है तुम्हें रन एक्सप्लोरर। एंड यहाँ पे क्लिक करते ही तुम्हारा जो एक्सागैर है वो फुल तरीके से ओपन होना चालू हो जाएगा। देखो इस तरीके से स्टार्टिंग अप ऐसा लिख करके आ जाएगा। तो एक्सागैर ओपन हो जाने के बाद अभी देखो हमने अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर एक फोल्डर बनाया था जो कि था ओ making. तो इस वाले फोल्डर के अंदर ऐसा डबल टैप करके आना है, जैसे तुम लोग कंप्यूटर चलाते हो उसी तरह ऐसे डबल टैप करोगे तो तुम लोग फोल्डर के अंदर घुस जाओगे। अभी यहाँ पे आ जाने के बाद अभी तुम्हें मिलेगा एक कॉन्फिग एंड ओबीबी एडिटर, ये वाला फोल्डर मिलेगा कॉन्फिग एंड ओबीबी एडिटर के नाम से। तो इसके ऊपर ऐसा डबल टैप करना है, देन तुम लोग इसके अंदर भी ऐसा घुस जाओगे। उसके बाद यहाँ पे तुम्हें देखो एक मिलेगा assist bundle extractor dot E X C, ये एक फाइल रहेगी। तो इसके ऊपर ऐसा डबल टैप करना है एंड थोड़ा सा वेट करना है, देन इसका जो प्रोग्राम है वो कुछ इस टाइप का ऐसा खुल जाएगा। एंड इस टाइप का खुल जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे एक फाइल का बटन मिलेगा, देन फाइल के ऊपर टैप कर देना है, देन ओपन मिलेगा। तो ओपन के ऊपर यहाँ पे ऐसा टाइप कर देना है। एंड यहाँ पे आ जाने के बाद माई कंप्यूटर डी वाले फोल्डर के अंदर, देन ओबीबी मेकिंग के अंदर, एंड यहाँ सब में आने के लिए डबल टैप करते जाओ, तुम लोग इसके अंदर आते जाओगे। अब यहाँ पे आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पे ये वाली फाइल को सिलेक्ट कर लेना है जो कि हमने अपनी अपने मतलब गेम के फोल्डर के अंदर से अभी अभी उठाया था। तो इस वाली फाइल को ऐसा सिलेक्ट करना है जो कि इसका नाम है ए फाइव डी सेवन, आगे जो भी लिखा है पढ़ लेना अपना। तो इसको ऐसा सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट कर देने के बाद अभी तुम्हें यहाँ देखो एक ओपन का बटन मिलेगा, देन ओपन के ऊपर करना है। अब यहाँ पे आ जाने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कुछ यू पाँच यू चार ऐसा लिखा रहेगा ना, तो इन सब में से किसी एक के ऊपर ऐसा टाइप करो, देन स्क्रॉल डाउन कर दो, क्योंकि अगर तुम लोग किसी एक के ऊपर टाइप नहीं करोगे तो ये ऐसा ऊपर नीचे नहीं होगा। तो यहाँ पे किसी के भी ऊपर ऐसा टाइप करो, देन स्क्रॉल डाउन करो, मतलब सबसे नीचे आ जाओ एंड यहाँ पे सबसे लास्ट वाला सिलेक्ट करना, ठीक है। तो मेरे डिवाइस में देखो क्या दिख रहा है, यू दो हज़ार अठारह dot three dot zero F two, ये मेरे डिवाइस में दिख रहा है। अगर तुम्हारे डिवाइस में कुछ और दिखता हो तो तुम्हें सिंपल से सबसे लास्ट वाला सिलेक्ट करना है, ठीक है। कुछ भी सबसे लास्ट में हो, सबसे लास्ट वाला ऐसा सिलेक्ट करो, देन ओके कर दो। ओके कर देने के बाद यहाँ देखो लिखा है F F fake loading loading underscore I M G बोले तो इमेज, ठीक है। तो इसके ऊपर ऐसा टाइप कर देना है, सिर्फ एक चीज़ देखने को मिलेगा जो कि रहेगा F F underscore fake loading underscore fake मतलब एफ ए के ई जो भी है अंडर स्कोर I am जी, ठीक है। ये रहेगी ये फाइल, बोले तो इसके ऊपर ऐसा टाइप कर देना है। टाइप कर देने के बाद अभी देखो यहाँ पे तुम्हें मिलेगा प्लगइन्स का, प्लगइन्स का बटन मिलेगा, देन यहाँ पे क्लिक कर देना है। स्क्रीनशॉट कैसे हो गया यार, हाँ देखो प्लगइन्स के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब यहाँ पे तुम्हें आ जाना है, बोले तो इसको एक्सपोर्ट टू पीएनजी, यहाँ पे एक्सपोर्ट करके हम तुमको पहले दिखा देते हैं कि कैसे इसकी जो इमेज फाइल है वो कैसे है एंड तुम्हें कैसे इसको एडिट करना है। तो हम तो पहले एक्सट्रैक्ट मतलब इसको एक्सपोर्ट करके दिखा देते हैं, बाकी तुमको अगर करना होगा एक्सपोर्ट तो कर लेना, मतलब एक बार देख लेना कि तुम्हारा जो लोडिंग स्क्रीन है वो कैसे है एफएफ के अंदर नॉर्मल वाला। तो हम एक बार तुमको एक्सपोर्ट करके दिखा देते हैं। देन इसके ऊपर क्लिक करके ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद माई कंप्यूटर डी वाले फोल्डर के अंदर ओबीबी मेकिंग के अंदर एंड यहाँ पे इसको सबसे नीचे देखो एक सेव का बटन मिलेगा, तो सेव के ऊपर क्लिक करके इसको सेव कर देना है। तो तुम्हारी जो नॉर्मल वाली इमेज थी जो कि अभी रियल टाइम पे लगी हुई है एफएफ के अंदर, वो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। तो हम लोग चलते हैं उसको देख करके आते हैं कि कैसी वो इमेज है एंड हमको कैसे एडिट करना है। तो इमेज को देखने के लिए तुम्हें वापस से एम्प्टी मैनेजर ओपन कर लेना है एंड यहाँ देखो ये वाली इमेज को हमने अभी अभी सेव किया है एक्सागेयर के अंदर से। तो इसके ऊपर जब ऐसा टाइप करोगे तो इमेज ओपन हो जाएगी एंड हमने थोड़ा सा ब्लर करके रखा है सिक्योरिटी के कारण, ताकि हमको बोले तो स्ट्राइक वगैरह ना पड़ सके। अभी तुम लोग को यहाँ पे देख लेना है जो कि तुम्हारी रियल इमेज रहेगी। अब यहाँ पे इसका तुम्हें यहाँ देखो ऊपर लिखा हुआ है डायमेंशन जो भी है इसका नेम वगैरह, इसको अभी हम बताएंगे कि इसका सब क्या काम है। तो इमेज हमने देख लिया है, अभी हम लोग को अंदाज़ा लगा लेना है कि हमें कैसे एडिट करना है। अंदाज़ा मतलब तुम्हें जो भी लगाना हो वो तुम लोग अपने हिसाब से एडिट कर लेना, लेकिन एडिट करने के लिए तुम्हें हम दिखा देते हैं कि कैसे तुम्हें एडिट करना है, उसका डायमेंशन क्या रहेगा।
तो यहाँ देखो इसी वाली फाइल के अंदर वापस आना है F F F F max के लोडिंग स्क्रीन के अंदर। तो यहाँ पे तुम लोग आओगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है इमेज रिजोल्यूशन एंड इसके आगे लिखा हुआ है वन टेन मतलब वन जीरो टू फोर बोले तो टेन ट्वेंटी फोर इंटू पाँच सौ बारह, मतलब इसी रिजोल्यूशन का तुम्हें इमेज बनाना है। अगर इससे आगे पीछे करोगे तो तुम्हारा जो इमेज रहेगा वो आधा कट जाएगा, आधा दिखेगा, आधा पता नहीं कहाँ चला जाएगा, ऐसा हो जाएगा। तो तुम्हें सिर्फ इसी डायमेंशन का बनाना है, इसी रिजोल्यूशन का इमेज बनाना है। एंड देखो वो वाली जो इमेज रहेगी उसको जब तुम लोग सेव कर लोगे कहीं पे भी, मतलब इसी डायमेंशन का तुम लोग इमेज बना लोगे किसी भी एप्लीकेशन से, जो भी एडिटिंग एप्लीकेशन है इमेज एडिटिंग, तो वहाँ से बना लेने के बाद उसका जो लास्ट का नेम रहेगा उसको डॉट पी एन जी कर देना। बाई डिफॉल्ट आता है dot J P G, dot P N G, मतलब डॉट जे पी ई जी आता है कोई कोई, तो इसको सब हटा करके तुम्हें लगाना है डॉट पी एन जी, जैसा कि हम दिखा देते हैं इसी वाली फाइल के अंदर। जैसा कि ये वाली इमेज फाइल है ना जो एफ एफ की है, तो इसके ऊपर अभी हम लॉन्ग प्रेस करेंगे, इसको रीनेम करेंगे। तो इसका देखो लास्ट में पहले से ही लिखा हुआ है, लास्ट में देखो लिखा हुआ है डॉट पी एन जी। तो इसी तरीके से तुम्हारा जो इमेज रहेगा, तुम्हारी मतलब ओन इमेज रहेगी खुद की, उसका जो है डॉट पी एन जी लास्ट में लगा देना। अगर कुछ और रहेगा तो वो रीड नहीं कर पाएगा एक्सागेयर एंड तुम्हारा एरर बताएगा। तो इसी तरीके से डॉट पी एन जी कर देना। अब देखो हम इसी वाली इमेज को वापस से लगा के दिखाएंगे, क्योंकि हम तो अभी एडिट करेंगे नहीं, फलाना ढिमका अभी करना पड़ेगा, पता नहीं क्या क्या है डाउनलोड एडिटिंग एप्लीकेशन, तो उस इसलिए मतलब वीडियो को हम लंबी नहीं करेंगे ज़्यादा। बाकी तुम लोग अपना खुद से कर लेना। तो समझ लो हमने अभी इसको एडिट कर लिया है, एक तरीके से मान लो सिर्फ हमने इसको एडिट कर लिया है एंड हमने मतलब बोले तो ये वाली इमेज को, अपनी एडिटेड इमेज को अपने इस वाले डाउनलोड फोल्डर के अंदर रख दिया है, मतलब इसी वाले ओ बी मेकिंग के अंदर फोल्डर के अंदर हमने ये वाली इमेज को रख दिया है। एंड इसका जो रीनेम है, मतलब इसका जो नेम है, इसको हमने डॉट पी एन जी भी कर दिया है, सब कुछ हमने कर दिया है। अभी चलते हैं इसी वाली इमेज को वापस से लगाने, बाकी तुम लोग अपना खुद का इमेज लगा लेना, हम यही इमेज के ऊपर एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो चलते हैं वापस से एक्सागेयर को ओपन कर लेते हैं हम। तो एक्सागेयर के अंदर वापस आ जाने के बाद अभी देखो तुम्हें वही कारनामा फिर से करना है, उस वाली फाइल को ओपन कर लेना है। तो फाइल पे क्लिक कर देना है, देन ओपन पे आना है, देन उसके बाद माई कंप्यूटर डी वाले फोल्डर के अंदर, डी नहीं यहाँ देखो डी के अंदर आना है, हाँ डी के अंदर आना है, देन उसके बाद ओ बी मेकिंग के अंदर एंड यहाँ पे आ जाने के बाद उसी वाली फाइल को वापस से सिलेक्ट कर लेना है, जो कि ए फाइव डी सेवन जो भी था आगे। तो इसको सिलेक्ट कर देने के बाद देन ओपन कर देना है। ओपन कर देने के बाद किसी एक के ऊपर ऐसा टैप करो, देन स्क्रॉल डाउन करो, उसके बाद सबसे लास्ट वाला सिलेक्ट कर डालो, ठीक है। सबसे लास्ट वाला ऐसे सिलेक्ट करके ओके कर दो। ओके कर देने के बाद फिर से इसके ऊपर टैप करना है एफ एफ अंडर स्कोर, यहाँ देखो F F underscore fake loading underscore image, ठीक है, I am जी, ठीक है। इसके ऊपर ऐसा टाइप कर देने के बाद अभी तुम्हें वापस से प्लगइन्स के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद थोड़ा सा यहाँ देखो इस तरीके से इंटरफेस आएगा एंड इस बार तुम्हें क्लिक कर देना है एडिट के ऊपर। एडिट पे के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अभी इसको ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पे कुछ भी छेड़छाड़ मत करना, डायरेक्टली यहाँ देखो लिखा हुआ है लोड, तो लोड के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद माई कंप्यूटर डी वाले फोल्डर के अंदर ओ बी मेकिंग के अंदर एंड यहाँ पे आ जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे एक इमेज देखो हमने सेव किया हुआ है your image dot P N G. ये वही वाला इमेज है जो कि हमने एफ एफ के अंदर अभी निकाला था, तो उसका हमने इमेज का जो नेम है उसको रीनेम कर दिया है ताकि तुम लोग को बढ़िया से समझ आ जाए। लेकिन देखो इसका जो लास्ट का नेम है क्या है, डॉट पी एन जी, जैसा कि हमने तुम्हें बताया था डॉट पी एन जी रहना चाहिए, नहीं तो अगर कुछ और रहेगा तो एक्सागेयर उसको रीड नहीं कर सकेगा। तो योर इमेज मतलब तुम्हारी जो इमेज रहेगी वो डॉट पी एन जी में रहनी चाहिए। तो हमने इसको ऐसा सिलेक्ट कर दिया है। सिलेक्ट कर देने के बाद देन इसको ओपन कर देना है। यहाँ देखो लिखा है ओपन।
तो ओपन के ऊपर क्लिक करोगे, देन थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे ये अपने आप ही जो तुम्हारी इमेज रहेगी वो एक्सपोर्ट हो रही है, ठीक है, अपने आप ही ऐसा कुछ होगा, तो थोड़ा सा तुम्हें वेट कर लेना है। तो चार पाँच सेकंड रुकने के बाद, चार पाँच मिनट नहीं, चार पाँच सेकंड बोल रहे हैं हम, ठीक है, सेकंड मतलब गिनती गिन लेना, चार पाँच सेकंड ऐसा हो जाए, देन तुम्हें यहाँ पे ओके करना है, ठीक है, ओके कर देना है। ओके यहाँ देखो जैसे ही ओके करोगे, यहाँ पे पता नहीं क्यों ये क्लिक ही नहीं हो रहा है साला, रुको एक बार करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखो तुम लोग को यहाँ पे सिंपल से ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, देन तुम्हें यहाँ पे ये स्लो के बगल जो ये एक एरो मिलेगा, तो एरो के ऊपर ऐसा टैप कर देना है, देन इसको कर देना है फास्ट, ठीक है। अगर तुम लोग स्लो करोगे तो दस घंटा में ये लोड होगा, तो उसी लिए तुम्हें फास्ट कर देना है। एंड यहाँ देखो फिर से फास्ट हम लोग सिलेक्ट कर देते हैं, हाँ देखो फास्ट सिलेक्टेड हो जाएगा। देन तुम्हें यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद अब तुम्हें थोड़ा सा वेट करना है, जो कि ये अपने आप ही ऐसा लेगा। तो यहाँ देखो जैसा ही ये अपने आप हो जाएगा तो ये वाली जो विंडो थी ये ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगी, तुम्हें अपने आप से क्लोज नहीं करना रहेगा, ऑटोमेटिकली ये ओके कर देने के बाद क्लोज हो जाएगा। इसका मतलब है कि जो हमारी इमेज थी, जो एडिटेड इमेज थी, वो इसके अंदर सेव हो गई है। अब हमें इस फाइल को अपने बोले तो अपने एम्प्टी मैनेजर के अंदर सेव करना है, तो उसको सेव करने के लिए ओके कर देना है। यहाँ पे ओके करोगे देन यहाँ पे एक यस का बटन आएगा, तो सिंपल से ऐसा यस कर देना है। यस कर देने के बाद माई कंप्यूटर डी वाले फोल्डर के अंदर ओ वी मेकिंग के अंदर, एंड यहाँ पे आ जाने के बाद अभी देखो यहाँ पे इसका पहले से ही कुछ नेम लिखा हुआ है, file name A five D seven ऐसा फाइल नेम लिखा हुआ है ना बाय डिफॉल्ट। तो इसके ऊपर यहाँ पे ऐसा यहाँ पे टाइप करोगे, इस तरीके से टाइप करोगे तुम्हारा पॉइंटर आ जाएगा। यहाँ देखो ये पॉइंटर दिख रहा है ना, ब्लिंक कर रहा है, तो ऐसा आ जाएगा। उसके बाद तुम्हें देखो यहाँ पे एक कीबोर्ड का बटन मिलेगा, तो कीबोर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है एंड ये वाला जो नेम है इस नेम को पूरा का पूरा ऐसा हटा देना है। तो यहाँ पे कीबोर्ड पता नहीं क्यों काम नहीं कर रहा है, तो इसको हम लोग बोले तो किसी और फोल्डर के अंदर इधर अंदर साइड सेव कर देते हैं। चलो यहाँ पे इसके बाहर सेव करेंगे, क्योंकि जिस जगह तुम्हारी ओरिजिनल फाइल रखी है वहाँ पे सेव करोगे तो कुछ एरर आ जाएगा, मतलब सेव नहीं होगा सही से। तो किसी और फोल्डर के अंदर कर लेना। अगर कीबोर्ड काम करेगा तुम्हारे डिवाइस के अंदर तो कीबोर्ड से कुछ और नेम दे देना, बाकी काम वही रहेगा, ठीक है। तो हम लोग इसको यहाँ पे यहीं पर ऐसा सेव कर देते हैं उस बाहर के फोल्डर के अंदर। तो इसको ऐसा सेव करेंगे, जो हमारी फाइल थी वो सेव हो जाएगी। अब हम लोग अपना खोल लेते हैं एम्प्टी मैनेजर इस वाली फाइल को अपने गेम के अंदर अप्लाई करने के लिए। तो फटाक से हम उसको ओपन कर लेते हैं एम्प्टी मैनेजर को। वापस आ जाने के बाद अभी हमने जो फाइल को सेव किया है वो फाइल हमने इसके इस वाले फोल्डर के अंदर से बाहर सेव किया था। तो हम लोग एक बार बैक आएंगे तो यहाँ देखो ओ बी वी मेकिंग के नीचे देखो एक ये वाली फाइल देखने को मिलेगी, जो कि हमने इसको अभी अभी एडिट करके सेव किया है। तो इसका नेम देखो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, इसका नेम लिखा है बोले तो A five D seven B six and आगे का जो भी नेम है तो इसका नेम एंड इस वाली फाइल का नेम जो कि तुम्हारा इसके अंदर रहेगा ओरिजिनल फाइल रहेगी। तो इन दोनों का नेम बिल्कुल सेम होना चाहिए। चाहे तो तुम लोग ऐसा कर लेना कि ये जो ओरिजिनल फाइल है तो ओरिजिनल फाइल को ऐसा रीनेम कर देना, रीनेम मतलब रीनेम नहीं करना है, इसका नेम जो रहेगा रीनेम करके इसका नेम पूरा का पूरा सेलेक्ट ऑल करके कॉपी कर लो। अब कॉपी कर लेने के बाद ये जो तुम्हारी एडिटेड इमेज रहेगी इसका जो साइज़ है ये कुछ अलग रहेगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी की तुम लोग इमेज इसके अंदर डालोगे उतना ज़्यादा इसकी साइज़ जो है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसका टेंशन मत लेना, साइज़ तुम्हारी इमेज के ऊपर डिपेंड करेगा। तो ये जो तुम्हारी एडिटेड फाइल रहेगी तो इसको ऐसा लॉन्ग प्रेस करके रखना है, देन रीनेम करना है एंड ये वाला जो नेम रहेगा इसको हटाना है एंड जो तुमने अभी ओरिजिनल नेम फाइल का मतलब कॉपी किया है उस नेम को यहाँ पे पेस्ट करके ओके कर देना है।
ओके कर देने के बाद ये फाइल अभी हमारी बिल्कुल रेडी है। अभी इसको हम लोग अपने गेम के अंदर अप्लाई करते हैं। तो उसके लिए तुम्हें एक साइड ये वाली फाइल को ओपन करके रखना है इस तरीके से, देन दूसरी साइड तुम्हें एक बार ऐसा रिफ्रेश करके देन थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है। देन आना है स्टोरेज डायरेक्टरी एंड आना है फिर एंड्रॉयड के अंदर, देन ओबीबी के अंदर। ओबीबी के अंदर आ जाने के बाद अभी तुम्हें अपने गेम के फोल्डर के अंदर आना है। देन यहाँ पे मेन डॉट टू जीरो जो भी रहेगा इसके ऊपर टैप करना है। देन आर्काइव व्यूअर के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद एक बार हम फिर से ओपन कर लेते हैं। हाँ देखो ऐसा टाइप करोगे देन आर्काइव व्यूअर के ऊपर आना है। उसके बाद आना है तुम्हें एसेस्ट के अंदर, देन आना है बीन के अंदर। बीन के अंदर आ जाने के बाद डाटा मिलेगा, तो डाटा के अंदर आना है। अब यहाँ पे आ जाने के बाद कुछ भी कुछ डिलीट उलीट कुछ भी नहीं करना है। सिंपल से ये वाली जो फाइल रहेगी जो कि तुम्हारी एडिटेड फाइल रहेगी, तो इस वाली एडिटेड फाइल को ऐसा लॉन्ग प्रेस करके रखो। उसके बाद मिलेगा एक ऐड का बटन, तो ऐड के ऊपर क्लिक करके एंड यहाँ पे इसको ओके कर देना है। तो ओके कर देने के बाद इस तरीके से ये ओके हो जाएगा, मतलब ये वाली फाइल तुम्हारे जो ओबीबी के अंदर है वो बोले तो सेव हो जाएगी। अब सेव हो जाने के बाद तुम्हें ऐसा बैक कर देना है, पूरा बैक चले आना है। एंड बैक आ जाने के बाद अभी देखो तुम्हारी जो ओबीबी फाइल रहेगी वो यहाँ पे डॉट बी ए के है एंड तुम्हारी जो ओ बी बी रहेगी वो डॉट बी ओ बी बी रहेगी। यहाँ देखो हमने डॉट ओ बी बी नहीं लगाया क्योंकि हम एडिट करते समय भूल गए थे, तो तुम्हारा जो रहेगा डॉट ओ बी बी रहेगा, ठीक है। तुम लोग अब समझ जाओ, एक रहेगा डॉट ओ बी बी जो कि तुम्हारी रियल फाइल रहेगी, एक रहेगा डॉट बी ए के। तो ये जो डॉट बी ए के है इसको सिंपल से ऐसा लात मार के डिलीट कर देना है। अब यहाँ देखो डॉट बी ए के है, सिर्फ डॉट बी ए के को डिलीट करना। अगर तुम लोग ओरिजिनल फाइल को डिलीट कर दोगे तो उसकी गारंटी हम नहीं लेते हैं, फिर से तुम्हें डाउनलोड करना पड़ेगा, तुम्हारा नेट एम बी बर्बाद होगा। तो तुम्हें यहाँ पे डॉट बी ए के डिलीट करना है, सिर्फ डॉट बी ए के कान वान खोल के सुन लो, डॉट बी ए के को डिलीट कर देना, ठीक है। अब डिलीट कर देने के बाद अभी ये वाली फाइल बचेगी जो कि हमारी एडिटेड फाइल हो चुकी है। हमने इसके अंदर अपनी इमेज वाली फाइल को एडिट लगा दिया है, मतलब ऐड कर दिया है, ऐसा समझ लो। अब ये कर देने के बाद अब तुम लोग जब अपने गेम को ओपन करोगे तो तुम्हारा जो लोडिंग स्क्रीन है वो चेंज हो चुका रहेगा सक्सेसफुली। तो ये मेथड से तुम लोग अपना एफ एफ का जो F F and F F max का जो लोडिंग स्क्रीन है वो चेंज कर सकते हो एंड जो ओरिजिनल लोडिंग स्क्रीन है उसको लात मार के हटा सकते हो। तो यही मेथड था। एंड अगर मेथड बढ़िया लगा तो वीडियो को लाइक कर देना। एंड अगर और बढ़िया बढ़िया चीज़ चाहिए जिसके अंदर तुम लोग अपनी इमेज लगा सको, कहीं मतलब कोई घर द्वार है एफ एफ के अंदर, मतलब कोई घर वगैरह है, घर मतलब जो भी रहता है ना, क्लाक टावर पता नहीं क्या क्या, तो ये सब रहता है ना, तो और बहुत चीज़ रहता है यार, मतलब ड्रम वम, इसका सबका इमेज चेंज करना है तो बताना, कमेंट कर देना, इसके ऊपर वीडियो बन जाएगी। किसी और गेम के ऊपर ये सब चाहते हो, मतलब बोले तो एडिटिंग या किसी और गेम का या कुछ भी, ठीक है, तो उसका बता देना। बाकी कुछ और चाहिए ऐप मतलब उसके बारे में, काली नेट हंटर और पता नहीं क्या क्या फलाना ढिमका, रूटेड डिवाइस और मैजिक्स मॉड्यूल, जो भी चीज़ चाहिए बता देना, सबके ऊपर वीडियो मिल जाएगी, क्योंकि हमने अपना डिवाइस को कर दिया है रूटेड। तो रूटेड के अंदर भी वीडियो तुम्हें देखने को मिलेगी एंड नॉन रूट के लिए भी वीडियो मिल जाएगी। तो ये सब मैटर था, बाकी जो भी चाहिए वो कमेंट कर डालना, तुम लोग को वीडियो हाजिर हो जाएगी। तो चलो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर। एंड तुम्हारा देखो कोई भी अखंड प्राणी दोस्त हो तो उसको भी ये वीडियो शेयर कर डालो ताकि वो भी ये सारा जुगाड़ बनाना सीख जाए। तो चलो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर एंड बाय।